Corona vaccine से जुड़े हुए 16 अपडेट्स मैं आपके साथ ही वीडियो में शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखें। नए हो चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और साथ ही दबा दो बेल के आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो देखने के बाद शेयर ज़रूर से करें ताकि कंटेंट ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाए। मैं एवरीडे मॉर्निंग आप तक एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन जो है वो बहुत ही कम समय में प्रेजेंट करता हूँ, पाँच मिनट से भी कम समय में, ताकि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन डेली मॉर्निंग मिलती रहे। पहला अपडेट केसेस से जुड़ा हुआ है, three crore thirty two lakh eighty eight thousand twenty one cases in total India में रजिस्टर हुए हैं। पास्ट ट्वेंटी फोर आवर में जो है वो केसेस काफ़ी कम रजिस्टर हुए हैं, सिर्फ twenty four thousand four hundred and seventy nine cases register हुए हैं। एक्टिव केसेस जो है वो ड्रेस्टिकली डाउन गए हैं, थ्री लैख सिक्सटी एट के केसेस बचे हुए हैं। Total deaths four lakh forty three thousand two hundred and forty seven है। पास्ट ट्वेंटी फोर आवर में थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी डेथ्स हुई है, जो कंपेरेटिवली थोड़ी ज़्यादा है। रिकवरीज जो है वो ऑलमोस्ट फोर्टी थाउजेंड हुई है, तो देखने को मिल रहा है कि एक्टिव केसेस कितने ड्रास्टिकली डाउन गए हैं। अगला अपडेट रिकवरी रेट के साथ 98.65 एंड डेथ रेट 1.35 पे कांस्टेंट ही है। वैक्सीनेशन की बात की जाए तो कल के दिन में 52.43 लाख लोगों को फर्स्ट डोज एंड 25.93 लाख लोगों को जो है वो सेकंड डोज एडमिनिस्टर हुआ। इंडिया ने इन टोटल जो है वो 75 करोड़ प्लस वैक्सीन जो है एडमिनिस्टर कर ली है, जिसमें से 57 करोड़ प्लस जो है वो सिंगल डोज वाले हैं, 18 करोड़ प्लस जो है वो दोनों डोज ले लिए ऐसे लोग हैं। अगला अपडेट जो है वो डब्ल्यू एच ओ से जुड़ा हुआ है, तो डब्ल्यू एच ओ का जो भारत बायोटेक वैक्सीन का अप्रूवल है वो ये वीक में एक्सपेक्टेड है, मतलब 14 सितंबर से लेके ये वीक जब तक रहेगा तब तक देखते हैं कि अप्रूवल मिलता है या नहीं। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है किड्स वैक्सीन के साथ। तो government जो है वो कोमोर्बिड किड्स जो है बिटवीन ट्वेल्व टू सेवनटीन उन्हें अक्टूबर नवंबर में वैक्सीन देगी, नॉर्मल किड्स के लिए शायद से वो नहीं होगी। अगला अपडेट डब्ल्यू एच ओ से जुड़ा हुआ है, तो डब्ल्यू एच ओ ने कॉन्ग्रेचुलेट किया है इंडिया को क्योंकि तेरह दिन में दस करोड़ वैक्सीन जो है वो एडमिनिस्टर किया, that is a big number, तो उन्होंने ये ट्वीट किया है। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है बूस्टर शॉट के साथ। तो यहाँ पे लेंसेट स्टडी में एक पब्लिश लेंसेट स्टडी एक पब्लिश हुई है जिसमें कहा गया है कि वैक्सीन बूस्टर शॉट की ज़रूरत अब नहीं है, मतलब अभी नहीं है, थोड़े समय के बाद शायद से पड़ सकती है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इसराइल की, तो भाई इसराइल तो फोर्थ डोज में लगा हुआ है, मुझे चौथा डोज एडमिनिस्टर करना है, वन टू नहीं, थर्ड नहीं, फोर्थ। थर्ड तो उन्होंने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है, वो फोर्थ के बारे में सोच रहा है। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है यूके के साथ। तो यूके जो है ट्वेल्व टू फिफ्टीन ईयर बच्चों के लिए वैक्सीन को अप्रूव किया है ताकि एक और लॉकडाउन जो है वो ना लगाना पड़ सके। लास्ट अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है एक सीरो सर्वे के साथ, जहां पे ये बताया गया है कि मुंबई एंड दिल्ली में बच्चों से सैंपल लिए गए, जिसमें पता चला है कि फिफ्टी टू सेवेंटी फाइव परसेंटेज बच्चों में जो है वो एंटीबॉडीज़ पाए गए हैं, मतलब ये काफ़ी बड़ा नंबर है। आशा रखता हूँ आज को आज का कोरोना वैक्सीन का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। आया है यहाँ तक वीडियो को देखा है ना, तो एक लाइक का बटन तो बनता है।
लाइक कर दो, वीडियो को कर दो शेयर ताकि ज़्यादा लोगों तक ये कंटेंट पहुंच पाए। अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।